नवरात्र के आखरी दिन विश्व विख्यात धर्म नगरी रतनपूर मा सिध्धी दात्री मा महामयदिवी हा अपन भक्त मनला अध्भूत रूप मा दर्सन देवीच जेखर बखान सब दमा नहीं करे जा सके तो माता राणी के सव तीन किलो स्वण आबूसन ले अलंकृत ये अद्भुद्धिव यरूप के दर्शन नियूस 36 के माध्याम से जम्मो भक्त तक पहुचाय जावा थे बतादन के ये बच्छर रतनपूर के साड़ी अकुआर नवरात्र महत्साव मा नव दिन तक पुड़ा नगर हा भक्तमन के आस्था ले सराबुर रही नवमी तीथी मा मा महा माया देवी के भिनसर हा पाँच बजे राजसी सिंगार करे गई जे मा माता रानी गा सवा तीन किलो सोन के गहना से अलंक्रित करे गई इस मा जगदंबा के ये नैना भिराम रूप देखके स्रधालू मन मंत्र मूग्ध हो गए रही स्रिंगार मा प्रयुक्त गहना मन मा रानी हार, कंठ हार, चंद्र हार, मोहर हार, करधन, सांटी, जेहर, बिचिया, नत, बिंदिया, तिलरी, जुंका सहीत, विभिन प्रकार के आभूसन से अलंक्रित रही मातारानी के दिव्या, शरूपला, निहारे और आसिरवात पाय के खातिर भिहनिया ले ही भग्त मन के भारी भीड लगे रही ये सिंगार के बाद वीविद धार्मिक अनुष्थान के बाद मा महामाया के पूरा विधी विधान ले पूजा आर्ती करे गई ये आर्ती मा स्वैकोडो लोगन मन सामीलो के पून्य के अधिकारी बनीन उखर बाद रासी नावैद भोग देवी माला अरपित करे गई तो नौ कन्या और तीन बटूक मन के विधी वात पूजा करके उमला भोजन और दक्छिडा आधी भेट करके बीदा करे गई एक अर्संगे संग ब्रामभड भोज संपन नहोए के बाद महा नौमी और नौरात्र के विसर्जन के कारेक्रम संपन न करे जाही नौमी का दिन है और आज मा महा माया को पूरा सोला सिंगार से सजाया जाता है जिसमें मुकुट है मोहर हार है कंठा है रानी हार है और करधन है तीन-तीन और कुंडल है पायल है जो भी 16 सिंगार में जो भी चीजों की आवशक्ता पड़ती है उनसे आज माता जी को सजाया गया है आप खुद देखे हैं कि कितना विशाल माता जी का आज लगब किकनिक किलो का आवशा है वो करीब सवा तीन किलो के जेवर हैं उसमें जिसमें पूरे सब जेवर आते हैं व तो दूसरे भोज प्रारम के जाएंगे अभी आपके अभी तुरंती प्रारम वहाय करना भोज